Hello guys, how are you all. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं theory of law by Sir Henry Maine, जो कि एक historical school of jurisprudence है, उसके एक जूरिस्ट हैं ये Sir Henry Maine. आज की हम इस वीडियो में क्या क्या चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, चलिए उसके एक बार पॉइंट्स देख लेते हैं। हम आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं what is the historical school of jurisprudence, second है कि Sir Henry Maine कौन है, और थर्ड पॉइंट है कि उन्होंने थ्योरी और प्रिंसिपल कौन कौन से दिए हैं। उसके बाद में आते हैं Theory of Law क्या है Sir Henry Maine के बारे में, तो उन्होंने अपनी Theory of Law के अंदर Stages ऑफ जो डेवलपमेंट ऑफ लॉ की बात की गई है वो क्या है, और उन्होंने जो उसी के बीच में एक societies के बारे में भी जिक्र किया है, यानी कि उनके अकॉर्डिंग societies क्या है और कौन कौन सी सोसाइटी हैं, उसको भी हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो what is historical school of jurisprudence, ये चीज़ है हमने अपनी लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, कंप्लीट वीडियो है ये, यहाँ पर है। मोंटेस्क्यू इसके अंदर एक जूरिस्ट भी हमने डिस्कस किया है, इस जो कि आप ऊपर आई बटन में जाकर के देख सकते हो। और सेकंड वीडियो है हमने इसी सीरीज के अंदर है जो सेविग्नी के द्वारा जो थ्योरी दी गई है historical school of law के अंदर, यानी कि थ्योरी ऑफ वॉलजिस्ट, वो भी हमने डिस्कस कर ली है, जो कि आप यहाँ पर प्लेलिस्ट सेक्शन है जो चैनल का, वहाँ पर जाकर के देख सकते हो। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही और वीडियो पाने के लिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन है Sir Henry Maine. तो अगर हम इनके जीवन काल की बात करें तो Sir Henry Maine है वो क्या है कि 15 अगस्त 1822 से लेकर के 3 फरवरी 1880 तक का इनका जीवन काल था, यानी कि यहाँ से यहाँ तक। सेकंड पॉइंट में हम कहेंगे कि जो Sir Henry Maine है वो क्या थे, एक ब्रिटिश कंपैरेटिव जूरिस्ट और हिस्टोरियन थे, और ये अपने एक थीसिस थी जो कि उनकी एक बुक थी एंशिएंट लॉ, उसके अंदर आउटलाइन थी, उसकी वजह से ये फेमस थे। और वो क्या थी कि लॉ एंड सोसाइटी है वो डेवलप कहाँ से होती है, स्टेटस टू कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। और ये एक कैम्ब्रिज अपोस्टल भी थे, और 1847 के अंदर वो एक
Regius Professor of Civil Law.
के तौर पर भी यहाँ पर अपॉइंटेड हुए थे, और उनको बार के द्वारा 3 साल के लिए बाद में बुला लिया गया था, और उन्होंने वो चेयर है जो 1854 तक हेल्ड की थी। और उसी दौरान 1852 के अंदर वन ऑफ द रीडर बन गए थे, जो कि अपॉइंटेड थे बाय the इंस कोर्ट के द्वारा। अब उसके बाद में अगर हम उनकी बात करें तो इन्होंने कौन से स्कूल में है जो अपना कंट्रीब्यूशन दिया है, वो दिया है, वो है historical school of law. अब इनका नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि इन्होंने वर्क कौन कौन से दिए हैं jurisprudence में अपने जीवन काल में। तो सबसे पहला इनका आता है पहली बुक है इनकी एंशियंट लॉ जो कि 1861 में पब्लिश हुई थी। सेकंड की अगर हम बात करें तो वो है विलेज कम्युनिटीज 1871। थर्ड की अगर बात करें तो अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंस्टीट्यूशन 1875 और लास्ट वाली की अगर हम बात करें तो वो है dissertations of early law and custom 1883। अब अगर हम इसके बाद में बात करें तो वो है stages of development of law. अब Sir Henry Maine की अगर हम बात करें तो इन्होंने लॉ को एक तरह से स्टेप बाय स्टेप है जो डेवलप होते हुए बताया गया है। इन्होंने अलग अलग Stages बताई हैं कि इस टाइम पे इस तरह से लॉ डेवलप हुआ था, इस टाइम पे इस तरह से, उसके बाद में ये से ये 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 जो स्टेप है इन्होंने एक एक करके दिए हैं। तो इसमें आप देखते हैं कौन कौन से Stages दिए गए हैं। पहली है law made by the ruler under the divine inspiration, second है कस्टमरी लॉ, और उसके बाद में आती है knowledge of the law in the hand of priest, और लास्ट वाली है कोडिफिकेशन। तो ये तो ये इन्होंने फोर जो Stages हैं डेवलपमेंट लॉ की वो बताई हैं। तो चलिए इन फोर Stages को डिटेल में डिस्कस करते हैं। सबसे पहली आती है law made by the ruler under the divine inspiration. इसमें क्या था कि एक किंग होता था पहले, उसकी जो कमांड्स हैं उन्हीं को यहाँ पर लॉ माना गया है। और ये कमांड कहाँ से इंस्पायर होती थी, इनको इंस्पिरेशन मिलती थी गॉड से, या एक तरह से डिवाइन इंस्पिरेशन के तौर पर, या फिर god of goddess of justice कह लें, या किसी भी तरह से एक डिवाइन स्पिरिचुअल अथॉरिटी थी, कोई सुप्रीम अथॉरिटी, उससे इनको इंस्पिरेशन मिलती थी। फिर ये एक आगे कमांड देते थे और वो जो कमांड है वो ओबे की जाती थी वहाँ की उसकी पब्लिक के द्वारा या जनता के द्वारा, पीपल्स के द्वारा, लोगों के द्वारा यहाँ। तो ये जो कमांड थी वो ओबे की जाती थी पीपल्स के द्वारा, उस पार्टिकुलर स्टेट की या कहें उस पार्टिकुलर सोसाइटी की। तो इस तरह से है जो लॉ बनाया जाता था इनके द्वारा। कमांड, ये कमांड है वो यहाँ से इंस्पायरेशन लेती थी गॉड से, और ये है जो इनके ऊपर ओबे करने के लिए भेज दी जाती थी। ये लोग इनको ओबे करते थे और वो चीज़ें हैं यहाँ पर लॉ बनती थी। और आगे चल करके जब कस्टमरी लॉ की अगर हम बात करें तो ये जो किंग के द्वारा कमांड्स दी जाती थी, यही कमांड है वो धीरे धीरे लोगों के द्वारा फॉलो की जाने लगी, और by the time and continuous follow की वजह से, उसको यूजेस की वजह से वो है धीरे धीरे कस्टम्स बन गई। तो ये जो कमांड्स थी वही कस्टमर लॉ के तौर पे होनी चाहिए। और इसके अलावा भी कुछ अलग कस्टम थी सोसाइटी के अंदर पर प्रिवेल करती थी, वो लोगों के द्वारा फॉलो होती थी कंटिन्यूसली, तो उसको ही हम यहाँ पर कस्टमरी लॉ कहते हैं, जो कि कस्टम से बनते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है knowledge of law in the hands of priest. अगर इसकी हम बात करें तो जो नॉलेज है and administration of customs या लॉ का, तो वो कुछ माइनॉरिटीज़ के हाथ में चला गया था। और वो माइनॉरिटीज़ कौन थी? वो थी रिलीजियस नेचर की। अब रिलीजियस नेचर में माइनॉरिटीज़ कौन आती हैं? वो आती हैं प्रिस्ट, यानी कि कोई पुजारी है या कोई पादरी है। तो उन लोगों के हाथों में है जो ये लॉ के एडमिनिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग जितना भी काम था, उनकी नॉलेज के रिगार्डिंग, वो वहाँ पर जा कर के इकट्ठा हो गया। यानी कि वो पादरी ही या कहें हम पुजारी कहें, यानी कि जो प्रिस्ट थे वही यहाँ पर लॉ के अथॉरिटी के तौर पे जाने जाते थे, वही यहाँ पर लॉ को रेगुलेट करते थे, बनाते थे, नई नई कस्टम्स हैं उनको बनाते थे या जो ऑलरेडी चल रही है उनको फॉलो करवाते थे। तो उसके बाद में जैसे जैसे टाइम निकला तो यहाँ पर एक अलग ही स्टेज आ गई, उसको कहा गया है यहाँ पर कोडिफिकेशन। अब कोडिफिकेशन में क्या आया कि ये थी फोर्थ स्टेज और फाइनल स्टेज भी कहा गया इसको डेवलपमेंट ऑफ लॉ की। अब ये जो कब डिस्कवर हुई, ये डिस्कवर हुई थी राइटिंग की जो आर्ट होती है, यानी कि लिखने की कला। उससे उससे पहले यहाँ पे लिखने का कोई काम नहीं था लॉ को, लेकिन यहाँ पर जब लिखाई, लिखने की जो आर्ट है वो डिस्कवर हुई तो ये वाला सेक्शन आया कोडिफिकेशन का। और उसी के साथ में कुछ सेक्शन आए स्कॉलर्स के, जूरिस्ट आए थे आगे, जिन्होंने जो प्रिस्ट की अथॉरिटी थी लॉ ऑफिशियल के तौर पे, उसको यहाँ पर कंडेम किया। वो कहते हैं नहीं, प्रिस्ट हैं वो लॉ ऑफिशियल नहीं हो सकते। इन्होंने इसकी निंदा की और उन्होंने एक कोडिफिकेशन ऑफ लॉ को यहाँ पर दिया, एडवोकेट किया। वो कहते हैं कि ये है जो लॉ को जानने के लिए एक तरह से ईजी और एक्सेसिबल तरीका है। अगर हम किसी भी लॉ को लिख देते हैं तो वो किसी के लिए आसान हो जाता है उसको असेस करना, उसको प्राप्त करना, उसको समझना, ठीक है। और उन्होंने जो है ब्रॉक कर दिया था जो प्रिस्ट की, उस प्रिस्ट क्लास है जो उसकी एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ लॉ के अंदर एक मोनोपोली थी, उसको यहाँ पर ब्रेक डाउन कर दिया। और मोस्ट इंपॉर्टेंट उस टाइम में कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कोड्स थे वो क्या थे, एक तो रोमन्स की ट्वेल्व टेबल थी, कोड ऑफ मनु था जो कि एक तरह से मिक्सचर था। मिक्सचर किस चीज़ का, मॉरल थे उसमें, एक रिलीजियस रिलीजियस नेचर भी था उसमें, और वहाँ की सिविल लॉ क्या थी, ये तीनों चीज़ें वहाँ पर मिक्स थी। और table twelve tables in Romans, Attic codes of Solomon, Hebrew code और कोड ऑफ हेमुरबी, ये कुछ कोड्स थे उस टाइम के जो कि कोडिफिकेशन के जो स्टेज थी उस टाइम पे यहाँ पे बनाए गए थे। तो I hope कि आपको ये चारों की चारों स्टेजेस आ गई हैं समझ में। अब इसके अब इसके बाद में जो Sir Henry Maine है उन्होंने सोसाइटी का जिक्र किया गया है। तो यहाँ पर उन्होंने इन्हीं स्टेजेस के आधार पर सोसाइटी बताई है, सोसाइटी बताई है। कितने प्रकार की सोसाइटी यहाँ पर बताई है, दो, टू टाइप ऑफ societies यहाँ पर डिस्कस किया है। First one is static society, second one is progressive society. Let's discuss in detail.
सबसे पहले हम देखेंगे Static Society कौन सी है। तो Sir Henry Maine का कहना है कि जब हमने चार Stages दे दी हैं, ये जो चार Stages हैं, अगर कोई सोसाइटी इन चारों Stages के द्वारा एक दायरा बनाया गया, यानी कि जो इन सिर्फ चार Stages के अंदर ही रहती है, यानी कि इनसे बाहर नहीं जाती, अपने आप को डेवलप नहीं करती इन चार Stages से आगे, तो वो क्या है, एक Static Society है, यानी कि वो स्थिर रह चुकी है वहाँ पर। इस ले जैसे कि उस सोसाइटी का ये लेवल है, ये चारों Stages हैं यहाँ पर उसने अप्लाई कर दिए हैं, उसके बाद में उसका ये लेवल बन गया है, तो ये इससे ना ही ऊपर जा रही है ना नीचे जा रही है, यानी कि ये इसी कंस्टेंट लेवल पे चल रही हैं, तो उसको यहाँ पे Static Society माना है। तो उसके बाद में Progressive Society की बात करें तो Progressive Society में क्या है कि एक तो ये चारों Stages हैं, इनके अंदर कोई सोसाइटी है, यानी कि उसने ये चीज़ें हैं, यानी कि वो Static Society है, तो वो Static Society Progressive Society कब बनेगी? जैसे ही ये सोसाइटी इस क्राइटेरिया से बाहर आएगी, यानी कि उस सोसाइटी ने ये जो चारों Stages पूरी कर ली है, उसके बाद में भी वो अपने अंदर डेवलप कर रही हैं, नई नई अलग से कुछ तरीके अपना रही हैं, कुछ नई Stages उन्होंने इवॉल्व कर दिया by the time of the by the time, तो उस सोसाइटी को हम यहाँ पर क्या कहते हैं, Progressive Society। और ये Progressive Society है अपने अंदर प्रोग्रेस किन तरीकों से करती है उसका भी हम जिक्र करेंगे। यहाँ पे तीन पॉइंट बताए गए हैं कि जिनके आधार से, जिनके बेस पर एक सोसाइटी है वो Progressive Society बनती है। वो फर्स्ट क्या है, लीगल फिक्शन, सेकंड क्या है, equity, and third one is the legislation, जो कि आज के मॉडर्न टाइम में सबसे ऊपर है। आज के जो लॉ है वो लेजिस्लेशन के द्वारा ही बनाया जाता है। I hope कि आपको जो ये कंसेप्ट है क्लियर हो रहा होगा, यानी कि Static Society कहाँ तक है, जब वो इस दायरे के अंदर है, यानी कि चार, चार Stages तक ही अपने आप को जब कोई सोसाइटी बाउंड रखती है तो वो क्या है, Static Society। लेकिन जैसे ही ये यहाँ से निकल के बाहर निकल जाती है इस दायरे से और वो अपने आप को इन चार Stages से बाहर भी डेवलप कर रही है, तो वो बन जाती है एक Progressive Society। ठीक है, तो चलिए इन तीनों पॉइंट्स को जो कि एक Progressive Society है अडॉप्ट कर रही है अपने आप को डेवलप करने के लिए, तो वो कौन-कौन से हैं। सबसे पहला आता है point legal fiction. Legal fiction क्या है? लीगल फिक्शन का यहाँ पर क्या मतलब है कि लॉ है वो चेंज होता है according to the needs of the society without making any change in the letter of the law. यानी कि लीगल फिक्शन का क्या मतलब है, सोसाइटी डेवलप हो रही है यार, time to time, time change हो रहा है, लोगों की ज़रूरतें चेंज हो रही है, लेकिन लॉ वही सेम चल रहा है यार। इसका मतलब सोसाइटी ग्रो नहीं कर रही। आज किसी व्यक्ति को पार्टिकुलर लॉ की ज़रूरत है, लेकिन बाय the time, यानी कि 100 साल बाद, 200 साल बाद में उस सोसाइटी को सेम उसी लॉ की थोड़ी ना ज़रूरत रहेगी। उसकी उसकी ज़रूरतें चेंज हो चुकी है, उसकी सोसाइटी के अंदर बहुत सारी चीज़ें चेंज हो चुकी है, लोगों का माइंड चेंज हो चुका है, उनका जो माइंड का लेवल है वो अप हो चुका है। तो अब लॉ सेम थोड़ी ना चलेगा। तो उसके जो मेन कंसेप्ट है, बेसिक है उस लॉ का, उसको बिना कोई चेंज किए बिना उसके अंदर कुछ अदर चेंजेस उसकी नीड के अकॉर्डिंग सोसाइटी के जो चेंज आता है उसको यहाँ पर लीगल फिक्शन कहते हैं। जैसे कि पहले अगर नेचुरल लॉ, नेचुरल पर्सन था, अब लीगल पर्सन भी आने लगा। जैसे कंपनीज को यहाँ पर एक पर्सन तो के तौर पर माना जाता है लीगल पर्सन। तो इस तरह से जो नए नए कंसेप्ट हैं वो आए हैं। तो लीगल फिक्शंस हैं वो हार्मोनाइज करती है लीगल ऑर्डर को, ठीक है, लेकिन ये लॉ को थोड़ा सा डिफिकल्ट भी बना देती है समझने में, अंडरस्टैंड करने में। I hope कि आपको लीगल फिक्शन है वो कंसेप्ट जो समझ में आ गया होगा। उसके बाद में बात करते हैं हम इक्विटी। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो इसको लाइक करें यार, थोड़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। अब इक्विटी की बात करें तो यहाँ पर मेन के अकॉर्डिंग क्या है, इक्विटी एक बॉडी है, एक रूल की बॉडी है जो कि एग्जिस्टिंग है by the side of original civil law and founded on the distinct principle. Distinct principle है उन पे पाया गया और ओरिजिनल सिविल लॉ उसके जो साथ में एक बॉडी ऑफ रूल जो एग्जिस्टिंग है उसको यहाँ पे इक्विटी कहते हैं। और इक्विटी हेल्प करती है to remove the rigidity and injustice, जो कि लॉ के अंदर कठोरता है, कोई इनजस्टिस है, उसको रिमूव करने का काम यहाँ पर इक्विटी करती है। That's is the equity. Next आता है legislation, the most important process of developing a society in the modern world. आज के टाइम के अंदर लेजिस्लेशन ही लॉ बनाने का सबसे बेस्ट तरीका है और पॉपुलर तरीका भी है। तो ये लेजिस्लेशन का मतलब क्या है कि most effective desirable method law legal change के अंदर आ गया है। अब लॉ विल बी इनेक्टेड, यहाँ पे इनेक्टेड होगा, बिकम ऑपरेटिव हो जाएगा ऑफिशियली। अब लेजिस्लेशन क्या है, पार्लियामेंट है, लॉ बनाएगी, एक्ट पास करेगी, ऑफिशियली पास करेगी उसको, ऑफिशियली उसको ऑपरेट करेगी, जुडिशरी उसको इंटरप्रेट करेगी, एडमिनिस्ट्रेशन उसको इन्फोर्स करेगा। तो यानी कि यहाँ पर जो लॉ है वो ऑफिशियली हो जाता है, राइटिंग में भी हो गया। अब ये नहीं है कि किसी ने कोई कमांड दे दी, किंग है या कोई रूलर है उसने कमांड दे दी वो लॉ हो गया, नहीं। लेजिस्लेशन यानी कि एक ग्रुप ऑफ पीपल, एक एजेंसी है, वो उसको बना रही है, that is the law. I hope कि आपको ये चीज़ें हैं जो अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो ये हमारा लेजिस्लेशन का जो टॉपिक है वो भी कंप्लीट हो गया होगा। और आज की वीडियो है जो हमने यहाँ पर कंप्लीट कर दी है, जिसमें हमने Sir Henry Maine की थ्योरी के अंदर चार स्टेजेस देखी हैं, दो सोसाइटी देख ली, एक स्टैटिक और एक प्रोग्रेसिव। Progressive Society किस तरह से प्रोग्रेस करती है, डेवलप करती है अपने आप को, वो भी हमने देख लिया। I hope कि आपने इस वीडियो को बहुत ज़्यादा एंजॉय किया होगा। और यार चैनल को थोड़ा बहुत सब्सक्राइब कर लिया करो, क्योंकि सब्सक्राइब रेट थोड़ी कम है, लेकिन आप देखते बहुत ज़्यादा हो। Thank you उसके लिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, लाइक करें और नोटिफिकेशन बेल है उसको भी प्रेस करें ताकि ऐसी ही और वीडियो जब भी अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। And thanks for watching, keep learning, keep growing और एंजॉय करते रहिए यार, बस।